अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे एकोनषष्टितमः सर्गः। श्रीराम उवाच। अनन्तरं नभः कोशकुटीकोटरतो मुने। तव ध्यानात् प्रबुद्धस्य वृत्तं वर्षशतेन किम्। श्रीवसिष्ठ उवाच। ततो ध्यानात् प्रबुद्धोऽहं श्रुतवांस्तत्र निस्वनं मृदुव्यक्तपदं हृद्यं न च वाच्यनुगो यतः। स्त्रीस्वभावादिव मृदु मधुरं वा निनादि वा। स्वल्पाङ्गत्वादनिर्हादि मया तद्वाक्यमूहितम्। इन्दिन्दिररुताकारं तन्त्रीरणितरञ्जनं न रोदनं च पठनं विसकोशसमस्वनम्। तदा कर्ण्याशु तत्रेदमहं चिन्तितवानथ। शाब्दिकान् वीक्षणात् पश्यन् दिशो दश सविस्मयः। व्योम्नोऽयं सिद्धसञ्चारमार्गशून्यान्यनन्तरम् भागो योजनलक्षाणि समतिक्रम्य संस्थितः। तदिहेदृग्विधस्य स्यात् कुतः शब्दस्य सम्भवः। शाब्दिकं न च पश्यामि यत्नेनापि विलोकयन्। अनन्तमिदमाशून्यं पुरो मे निर्मलं नभः। इह भूतं प्रयत्नेन प्रेक्ष्यमाणं न दृश्यते। यदेति चिन्तयित्वाहं भूयो भूयो विलोकयन् शब्देश्वरं न पश्यामि तदा चिन्तितवानिदम्। आकाश एव भूत्वाहमाकाशेनैकतां गतः।
गुणशब्दार्थान् करोम्याकाश कोशके। देहाकाशमिह स्थाप्य ध्यानेनेह यथास्थितम्। चिदाकाशवपुर्व्योम्ना याम्यैक्यं वारिबाम्बुना। चिन्तयित्वेत्यहं त्यक्तुं देहं पद्मासनस्थितः। आसं समाधिमाधातुं पुनरामीलिते क्षणः। त्यक्त्वा बाह्यार्थसंस्पर्शानैन्द्रियानान्तरानपि चित्ताकाशोऽहमभवं संवित्स्पन्दमयात्मकः। क्रमात्तदपि सन्त्यज्य बुद्धितत्त्वपदं गतः। सम्पन्नोऽहं चिदाकाशे जगज्जालैकदर्पणः। ततस्तेन स्वभावेन भूतव्योमैकतामहं सम्प्रयातोऽम्बुनैवाम्बु सौरभं सौरभेण वा। सम्पन्नोऽथ महाकाशं व्याप्यानन्तोऽथ सर्वगः। अनाकारोऽप्यनाधारः सर्वार्थाधारतां गतः। अहं त्रैलोक्यवृन्दानि संसाराणां शतानि च। तत्र ब्रह्माण्डलक्षाणि पश्याम्यगणितान्यपि। परस्परमदृष्टानि मिथः खान्यमलानि च। नानाचारविचाराणि शून्यान्येव परस्परम्। स्वप्नरूपाणि सुप्तानां तुल्यकालं नृणामिव। महारम्भानुमृष्टानि शून्यानि च परस्परम्। जायमानानि नश्यन्ति वर्धमानानि भूरिशः। वर्तमानान्यतीतानि भविष्यन्ति च सर्वशः।
अनेकचित्रजालानि महाभित्तीनि खानि च। मनसेवोग्रराज्यानि कृतानि विविधैर्जनैः। निरावरणरूपाणि तथैकावरणानि च। पञ्चावरणयुक्तानि षडेकावरणानि च। दशावरणचित्राणि षोडशावरणानि च। चतुर्विंशत्यावृत्तीनि षट्त्रिंशत्खावृतानि च। शून्यानि भूतपूर्णानि पञ्चभूतमयान्यपि। एकपृथिव्यादिभूतानि चतुः पृथ्व्यादिकानि च। त्रिः पृथ्व्यादीनि चान्यानि द्विः पृथ्व्यादीन्यथापि च। तथा सप्तमहाभूतान्येकजातिमयानि च। त्वादृशानुभवा भोग विरुद्धातिदशानि च। तथा नित्यान्धकाराणि सूर्यादिरहितानि च। तथा मीलितसर्गाणि एकनाथावृतानि च। विलक्षणप्रदेशांशविचित्राचारवन्ति च। तथा निर्वेदशास्त्राणि निःशास्त्राणि तथैव च। कृमिक्रमसमारम्भ देवादिप्राणिमन्ति च। जात्या तु पारम्पर्येण सङ्केताचारवन्ति च। तथा नित्यप्रकाशानि ज्वलिताग्निमयानि च। तथा जलैकपूर्णानि पवनैकमयानि च। स्तब्धानि परमाकाशे वहन्ति च तथा निशम्। जायमानानि पुष्यन्ति परिपुष्टानि चाभितः। तिर्यग्गच्छन्ति चान्यानि पूर्णसर्वमयान्यपि। देवमात्रैकसर्गाणि नरमात्रमयानि च। दैत्यवृन्दमयान्येव कृमिर्निर्विवराणि च।
अन्तरन्तस्तदन्तश्च स्वकोशेऽप्यणुकं प्रति जातानि दलपीठवत्। परस्परमदृष्टानि नानुभूतानि वै मिथः। सैनिकस्वप्नजालानि जातानीव महान्त्यपि। विविधान्यप्यनन्तानि स्वच्छाकाशात्मकान्यलम्। अन्योन्यमन्यवृत्तीनि न मिथोऽन्यस्थितीनि च। मिथश्चान्यान्यशास्त्राणि मिथोऽनन्तानि यानि च। अन्योन्यसन्निवेशानि मिथोऽन्योन्यानि यानि च। अन्योन्यं परलोकानि मिथः सिद्धपुराणि च। अन्यादृशमहाभूतान्यन्यादृग्दिग्गिरीणि च। त्वादृशानुभवेहानामगम्याभ्यागतानि च। असमञ्जसरूपाणि कथ्यमानानि मादृशैः। अणुवत् सेष्यमाणानि चिदादित्यांशुमण्डले। परमार्थश्रियो व्योम्नि रश्मिजालानि कुण्डले। कानिचित्तानि तान्येव भूत्वा भूत्वा भवत्यलम्। कानिचित्तादृशान्येव जातानि वनपर्णवत्। अन्योन्यत्वाच्च सदृशान्यन्यानि सदृशान्यपि। कञ्चित्कालं सुसदृशान्यन्यान्येव च कानिचित्। फलानि तान्यनन्तानि परमार्थमहातरोः। अनन्यान्येव चान्यानि तन्मयान्येव वै ततः। कानिचित् स्वल्पकल्पानि दीर्घकल्पानि कानिचित्। अन्यान्यनियतं भूरि नियतं भूरि कानिचित्।
अन्यान्यज्ञातकालानि यदृच्छावशतः स्वयं जायमानानि पुष्टानि सुस्थिराणि स्थितानि च। तानि शून्यत्वजालानि परमाकाशकोशके अपरिज्ञातकालानि रूढान्यज्ञातदोषके। अभ्यर्काकाशमेर्वादि शतैरावलितान्यलम् चिच्चमत्कारखे स्वप्न जालान्याभान्ति चाविलम्। अनुभूतैर्भ्रमात्मत्वात् कारणानामभावतः पृथिव्यादीनामहेतूनामत्यन्तं सत्यसन्ति च। मृगतृष्णाम्बुभरवद् द्विचन्द्रव्योमवर्णवत् सम्पन्नानि न सत्यानि सत्यान्यप्यनुभूतितः। चित्सङ्कल्पनभस्येव भासमानानि भूरिशः वासनावातनुन्नानि विलुठन्त्यात्मचेष्टितैः। सुरासुरादिमशका बहुशोदुम्बरद्रुमे फलानि रसपूर्णानि घूर्णमानानि मारुतैः। अभिजातस्वभावस्य सर्गारम्भकरस्य च शुद्धचित्तत्वबालस्य सङ्कल्पनगराणि खे। त्वमहं स इदं चेति धिया बलदृढान्यलम् सम्पन्नान्यर्कदीप्त्येव पङ्कक्रीडनकानि च। वृत्तानि रसशालिन्या नियत्या नित्यतृप्तया वनान्युग्रफलानीव वसन्तरसलेखया। महाकर्तृण्यकर्त्रीणि न कृता।
खानि वा स्वयं सम्पन्नरूपाणि चिद्व्योम्नेव कृतानि वा। परमार्थमयान्येव तदन्यद् बोधितान्यपि। अलब्धान्येव लब्धानि सदा सन्त्येव सन्ति च। चतुर्दशदशैकादि विधभूतगणानि च। पुनस्तान्येव तान्यन्तरन्यान्यन्यान्यथो बहिः। नरकस्वर्गपाताल बन्धुमित्रमयान्यपि महारम्भमयान्येव शून्यानि परमार्थतः। क्षीराम्बुधेर्जलानीव स्नेहसाराणि सर्वतः। तरङ्गभङ्गुराण्यन्तर्बहिश्चावृत्तिमन्ति च। आभासमात्ररूपाणि तेजस्यात्मविवस्वतः। जातानीव स्वतस्तानि स्पन्दनानि नभस्वतः। वृक्षरूपाणि पत्राणां बुद्ध्यहङ्कारचेतसाम् असतामप्यसन्त्येव स्वप्ने न्यस्तनृणामिव। पुराणवेदसिद्धान्त कल्पनातल्पपालिषु घननिद्राणि सुप्तानि बिभ्रन्ति शवतामिव। परमार्थमहारण्ये चिद्गन्धर्वकृतानि वै सूर्यदीपकदीप्तानि गृहाणि गहनात्मनि। प्रजायमानानि नभस्यनन्ते विशीर्यमाणानि च निर्निमित्तम्। तदा त्वहं वै तिमिराक्षदृष्ट। केशोण्ड्रकानीव जगन्त्यपश्यम्। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने जगज्जालवर्णनं नाम एकोनषष्टितमः सर्गः।
अब आगे इस Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उनसठवें सर्ग में समाधि काल में वशिष्ठ जी के द्वारा अनंत चेतनाकाश में असंख्य ब्रह्मांडों का अवलोकन हुआ, इस प्रसंग का वर्णन किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे राघवेंद्र, तदनंतर सौ वर्षों के पश्चात मैं ध्यान से जागा और फिर समाधि से विरत हुआ। तब उस समय वहां मुझे एक मधुर ध्वनि सुनाई पड़ी जो बड़ी मनोरम थी, परंतु उसके पद और अक्षर अधिक स्पष्ट नहीं थे। वह ध्वनि पदार्थ और वाक्यार्थ का बोध कराने में समर्थ नहीं थी। किसी नारी के कंठ से निकली हुई वाणी के समान उसमें स्वाभाविक कोमलता और मधुरता थी। स्वर में काफी लोच था और उच्च स्वर से उच्चारित न होने के कारण उस ध्वनि में गंभीरता अर्थात दूर से सुनाई देने की योग्यता ही था। कमल कोश में गुंजारव करने वाले बड़ा विस्मय हुआ और मैं दसों दिशाओं में दृष्टि फैलाकर वह शब्द करने वाले प्राणियों का, इसलिए इस एकांत स्थान में ऐसे शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हो रही है। तब मैं या तो मैं अपने इस देहाकाश को ध्यान के द्वारा यहीं ज्यों का त्यों स्थापित करके पद्मासन से बैठ गया और समाधि लगाने के लिए मैंने पुनः अपनी आंखें बंद कर लीं। तदनंतर इंद्रिय संबंधी बाह्य विषयों का तथा आंतरिक विषयों का भी स्पर्श त्याग करके मैं एकमात्र संकल्प रूप चित्ताकाश बन गया।
इसके बाद क्रमशः उस चित्ताकाश को भी त्याग कर मैं बुद्धि तत्व के स्थान में पहुंच गया और फिर उसे भी छोड़कर चेतनाकाशमय अपने वास्तविक स्वरूप में पहुंच गया। फिर तो चैतन्यमय महाकाश के साथ एक होकर मैं असीम और सर्वव्यापी बन गया और फिर निराकार और निराधार रहकर समस्त पदार्थों का आधार बन गया। तब वहां मुझे झुंड के झुंड त्रैलोक्य, सैकड़ों संसार तथा लाखों या असंख्य ब्रह्मांड दिखाई देने लगे। वे सब ब्रह्मांड मायामय निर्मल आकाश मात्र रूप वाले थे। अतः वे परस्पर एक दूसरे की दृष्टि में नहीं आते थे। वे नाना प्रकार के आचार विचारों से संपन्न थे, परंतु एक दूसरे के लिए शून्य रूप ही थे। परम चेतन आकाश के कोश में स्थित हुए वे सब के सब लोक शून्यता रूप ही थे, सत्य नहीं थे। कब से उनकी सृष्टि हुई थी यह किसी को ज्ञात नहीं था। वे सब के सब अज्ञान रूप दोष से युक्त चिन्मय परमात्मा में अनादिकाल से ही कल्पित थे। चैतन्य के चमत्कार से चमत्कृत चेतनाकाश में सैकड़ों समुद्र, सूर्य, आकाश तथा मेरु आदि पर्वतों से युक्त स्वप्न के समान वे लोक भासित होते थे तथा रजोगुण और तमोगुण से कलुषित जान पड़ते थे। वास्तव में कारणों की सत्ता न होने से कारण रहित पृथ्वी आदि का अनुभव तो भ्रमात्मक ही था। अतः ब्रह्मरूप अधिष्ठान की सत्ता लेकर ही वे सब के सब जगत विद्यमान थे।
उस अधिष्ठान सत्ता को न लेकर तो वे स्वरूपतः विद्यमान नहीं थे। मृग तृष्णा के जल प्रवाह तथा आकाश की नीलिमा के समान वे लोक भ्रमरूप अनुभव से ही उत्पन्न हुए थे, अतः स्वरूपतः सत्य नहीं थे, परंतु सत्य रूप अधिष्ठान की सत्ता से सत्य के जैसे ही जान पड़ते थे। परब्रह्म रूपी गूलर के वृक्ष में भोग आदि विचित्र रसों से परिपूर्ण ब्रह्मांड रूपी फल लगे थे, जो हवा के झोंकों से झूम रहे थे। देवता, असुर और मनुष्य आदि प्राणी उन फलों के भीतर जंतुओं के समान प्रतीत होते थे। तुम, मैं और यह आदि अभिमानपूर्ण बुद्धि के बल से अत्यंत दृढ़ बनाए गए वे सब लोक गीली मिट्टी द्वारा बने हुए उन खिलौनों के समान जान पड़ते थे, जो सूर्य की किरणों से सूख कर कड़े हो गए हों। वास्तव में वे जगत परमार्थ चैतन्य रूप ही थे, तथापि उससे भिन्न के समान प्रतीत होते थे। अप्राप्त होकर भी प्राप्त के जैसे जान पड़ते थे तथा सदा असत होकर भी सदरूप से भासित होते थे। परमात्मा रूपी सूर्य के तेज के भीतर वे केवल आभास रूप थे और वायु के स्पंदन की भांति स्वतः उत्पन्न हुए थे। हे श्री राम, उस समाधि काल में मैंने अनंत चेतनाकाश के भीतर अकारण ही उत्पन्न एवं विनष्ट होने वाले बहुत से लोक और अनेक ब्रह्मांड देखे, जो तिमिर रोग अर्थात रतौंधी से युक्त, चक्षु दोष से युक्त आंखों वाले पुरुष के द्वारा देखे गए भ्रम मात्र ही सिद्ध होते थे। यत्सत्त्वादमृषैव भाति सकलं रज्जौ यथा हेर्भ्रमः।
श्रवणयापि बहुभिर्यो न लभ्यः शृण्वन्तोऽपि बहवो यं न विद्युः। आश्चर्यो वक्ता कुशलोऽस्य लब्धाश्चर्यो ज्ञाता कुशलानुशिष्टः। आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद्वदति तथैव चान्यः। आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित्।